प्रदेश के राजस्व मंत्री जैसे अक्रवाल की मांग पर खाद्य मंत्री अमर्जीत भगत के द्वारा कोर्बा विधाल सभा छेत्र के ग्राम सुमेधा और दादर खुर्द में नय धान उपारजन केंद्र की इस्थापना की स्थिक्रिति प्रदान की गई इन दो नय धान उपारजन केंद्र का शुभारम मंगलबार को राजस्व मंत्री जैसे अक्रवाल ने किया पहले सुमेधा केंद्र का शुभारम के बाद दादर खुर्द केंद्र का शुभारम किया गया सुमिधा केंद्र में लाटा, अगार खार, केंदाई खार, सुमिधा, सल्याभाटा, नागिन भाटा, कुमगरी, सेमी पाली के कुल आठ गाओं के क्रिशकों को सुमिधा मिलेगी वही दादर्खोर्द केंद्र में दादर्खोर्द खर्मुराट, हिलवटी, बर्बसपूर, जगरहा, नक्टिखार, कोड़ी, पंट्रिपानी, करुमाउहा, बुंदेली, डुमर्डी, एवं मुस्क्लिटी, सहित, कुल तेरह गाउं के क्रिशकों को सुमिधा मिलेगी एक और जानकारी के अनुसार सुमिधा केंद्र में क्राम, बलगी खार, छुरा कछार, डंगनिया खार, जमनिपाली, डुमर्ड मुडा, बरेडी मुडा, गोपालपूर, भार्टा पारा, कुदुरमाल, चोरभटी, एवं ग्राम, स्याही मुडे छेत्र को शामिल किया गया है राजस्व मंत्री ने कहा कि छेत्र के किसानों को उपार्जन केंद्र खुलने से लंबी दूरी तैन नहीं करनी पड़ेगी किसानों को उपार्जन केंद्र का लाब मिलेगा, इस मौके पर जिला प्रशासन के आला अधिकारी और जन प्रतिनिधी मौजुद थे हमारे ग्रामिन भाई 25-25 किलिंटर दूर जाके जो धान बेचने जाते थे, उनको आज गाउं में आसपास के ग्रामिनों को भी इसके लाब मिलेगा, जो बहुत ही कम दूरी में आके इस धान उपार जिन चेंद्र में अपना धान भी कर सकेंगे मीडिया कोड सपोर्ट के लिए इश्वा राठा की रिपो